देखिए एक क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है ध्यान से समझिएगा, पजल्स पे बेस्ड क्वेश्चन है। A at the rate B hashtag B means B is 1 metre to the right of A, A dollar B means B is 1 metre to the north of A, star means 1 metre left of A, at the rate means B is 1 metre to the south of A in each. ठीक है, देखिए अक्सर आपने सिंबल देखे होंगे, hashtag, at the rate, dollar, ये सब सिंबल ब्लड रिलेशन में बहुत मिलते हैं, पर ये क्वेश्चन जो है डायरेक्शन पे बेस्ड क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन को समझिए ध्यान से। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट की ये है, in each question first person, क्योंकि आपको किसी एक पर्सन को या तो लेफ्ट का या राइट का उसकी डायरेक्शन दी होती है क्वेश्चन में, उसके अकॉर्डिंग बाकी पूरी क्वेश्चन को आप अरेंज करते हैं, और ये क्वेश्चन पे बेस्ड ही है। तो इसमें बोला है in each question first person from the left facing north, यानी जैसे मान लो चार लोग बैठे हैं तो पहला लेफ्ट से जो है वो North की तरफ देख रहा है और इसी पर्सन को सब देख रहे हैं, ये इस क्वेश्चन की की है। अब जरा हम क्वेश्चन को समझें तो बोला according to X at the rate B star P, P is which direction with respect to X. P की X के रिस्पेक्ट में डायरेक्शन बतानी, ऐसा क्वेश्चन है। अब इसमें लेफ्ट ये हो गया, लेफ्ट का पहला पर्सन है X, ठीक है, तो लेफ्ट के पहले पर्सन को X को North की डायरेक्शन में रखते हुए ले लीजिए, ये हो गया north, south, east and west. अब एट द रेट का मीनिंग समझें, जो बोला वही कि B is 1 metre to the south of A, यानी X North की तरफ देख रहा है तो इसका South ये हो गया, यहां पर B है 1 मीटर की दूरी पर, राइट। अब इसमें जो गड़बड़ होगी वो ये कि आप सोचोगे B South की तरफ देख रहा है, नो, B 1 मीटर दूर है South की तरफ, किसके, X के, पर ये देख तो किसको रहा है, ये देख किसको रहा है, देख तो X की हो रहा है, तो ये हो गया इसका। ये ध्यान रखना कि इसका फेस जो है वो X की तरफ है। अब यहां पर बोला गया है, ध्यान से देखिएगा, इसके बाद स्टार है, तो इस स्टार में ये बोला गया है कि B स्टार P, तो देखिए क्या है स्टार का मतलब, B is the 1 metre to the left of A. B जो है वो B, देखिए ध्यान से, B is 1 metre, बाद वाले की बात कर रहे हैं यानी P की, B is 1 metre to the left of A, यानी B जो है वो P और B में P जो है वो B के 1 मीटर दूर लेफ्ट पे होगा। अब B की डायरेक्शन North है तो इससे 1 मीटर दूर पे यहां पर P होगा। अब ये एक तरह से डायग्राम बन गया। अब P का फेस भी North की तरफ ही है, ध्यान रखिएगा, बस ये 1 मीटर लेफ्ट पर है। अब बताना है कि P in which direction with respect to X, X के रिस्पेक्ट में P की डायरेक्शन, तो आपको जो दिख रहा है आप उसी को यहीं पे P को ऐसा डायग्राम बना लीजिए, North, South, ईस्ट और वेस्ट। P इधर है तो P की अगर आप डायरेक्शन देखें X के रिस्पेक्ट में तो आप बोलेंगे South एंड वेस्ट, तो आंसर होना चाहिए south west. Yes, this is the right answer, ये इसका करेक्ट आंसर है। अब इसका अगला क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं, वो भी काफी समझने वाला क्वेश्चन है। According to M hashtag N dollar T, T is in which direction with respect to X. T की एन के रिस्पेक्ट में डायरेक्शन बतानी। फिर पहले तो लेफ्ट से पहला आदमी है एम, तो एम को ले लो और इसकी डायरेक्शन हो गई North. अब हैशटैग का मतलब क्या वो समझे। हैशटैग है बाद वाले के लिए, B is 1 metre to the right of A, M की डायरेक्शन आपकी हो गई North ये, और एम के राइट पर 1 मीटर की दूरी पर एन है। ये भी North देख रहा है, ये भी North ही देख रहा होगा। अब बोला है डॉलर, वो सॉरी हाँ dollar, B 1 metre to the north of A, मतलब एन के North में, देखो लिखा है ना, B is 1 metre to the north of A, तो इसके North में टी है, हाँ ये आ गया टी। अब पूछा क्या है देखिए फिर से कि T in which direction with respect to X. अब टी की डायरेक्शन बताना है इसके रिस्पेक्ट में, राइट। तो ऐसा सोच लीजिए ये डायरेक्शन हो गई। तो अगर हम देखें तो North, South, ईस्ट और वेस्ट, तो North और ईस्ट की डायरेक्शन हुई, तो आंसर होना चाहिए north east. This is the right answer.